हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस Video में किसके बारे में, TATA Technologies के Q1 numbers के बारे में। जी हाँ, फर्स्ट क्वार्टर के कंपनी के रिजल्ट्स आ चुके हैं। वैसे अगर आज देखा जाए तो स्टॉक प्रेशर में था, बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं थी, बट नो डाउट दोस्तों स्टॉक में कोई तेज़ी भी हमको देखने को नहीं मिली। पिछले एक महीने के अंदर शेयर में आपने अगर देखा हो तो दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली और जब से लिस्टिंग हुई है तब से कह सकते हैं कि इन्वेस्टर्स को पैसा बना के नहीं दे पाया, बल्कि लगातार दोस्तों हमको गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर Q1 numbers किस तरीके के, चलिए सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं, फिर आगे कंपनी के ऊपर और चर्चा करेंगे। सो फ्रेंड्स, नंबर्स पे आ गए हैं। सेल्स, कंपनी की सेल दोस्तों जो प्रीवियस ईयर में करीबन one two five eight crore की थी, वो बढ़कर one two six nine crore पर पहुंची। लेकिन जो इससे प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी की sale one three zero one crore की थी, वो घट के one two six nine crore पर आ गई। यानी अगर कंपनी की सेल्स में आप देखेंगे तो मेजरली कंपनी की सेल्स आपको फ्लैट दिखेगी, कोई बहुत बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। नेट प्रॉफिट, कंपनी का नेट प्रॉफिट दोस्तों जो करीबन 192 करोड़ था प्रीवियस ईयर, वो घटकर 162 करोड़ पर आ चुका है। यानी 15% का डिक्लाइन कंपनी के प्रॉफिट्स में आपको देखने को मिल रहा है ऑन वाई वाई बेसिस। इससे प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट जो करीबन 157 करोड़ था वो बढ़कर 162 करोड़ तक पहुंच चुका है। लेकिन अगर आप देखेंगे मेजरली तो वाई वाई तौर पर 15% का डिक्लाइन हमको कंपनी के प्रॉफिट में देखने को मिल रहा है। ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है जो बेसिकली आ रहा है। इससे प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों कंपनी का जो ईपीएस था वो 4.72 था, मतलब सॉरी इससे प्रीवियस ईयर में सेम क्वार्टर में करीबन जो कंपनी का ईपीएस था वो 4.72 का था, जो अब घटकर 4 पे आ चुका है ऑलमोस्ट। यानी कंपनी का दोस्तों जो पहले हर एक शेयर पे ऑलमोस्ट 4.72 रुपीज़ कमा रही थी, आज दोस्तों कंपनी चार रुपये पर आ चुकी है। तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी की अर्निंग पर शेयर में भी आपको कमी देखने को मिली। ऑब्वियस सी बात है, अगर कंपनी का मुनाफा बढ़ता हुआ नज़र नहीं आएगा तो असर पड़ेगा ही। और इससे प्रीवियस क्वार्टर में जो 3.88 का ईपीएस था वो 3.99 पर हो चुका है। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों कंपनी के नंबर्स में कोई खास हमको पॉजिटिविटी तो देखने को नहीं मिल रही है। यानी कंपनी के नंबर्स मेजरली मैं कह सकता हूँ कि फ्लैट टू नेगेटिव ही नज़र आ रहे हैं। ये बात साफ नज़र आती है। कंपनी के नंबर्स में कोई खासा हमको ऐसे नंबर्स नहीं दिख रहे जिस पे ये कहे कि देखिए बहुत अच्छे नंबर्स है और शेयर में कमाल देखने को मिल सकता है। हाँ, इंपॉर्टेंट बात जो कंपनी ने बताई है रिगार्डिंग their margins, वो हम बात कर सकते हैं कि देखिए कंपनी के मार्जिन्स में आपको स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। 18% पे कंपनी के मार्जिन्स अगर आप देखेंगे तो स्टेबल है लगातार, राइट। इसी से पहले जो सेम क्वार्टर था वहाँ पर 20% के थे, तो उससे इस क्वार्टर में तो गिरावट ऑब्वियस सी बात है हमको नजर आई है। बट ये कह सकते हैं कि ठीक है कंपनी का क्योंकि देखिए टैक्स कम था, 26% इस बार लगता हुआ नजर आया, बाकी सब चीज़ें ठीक ठाक आप देख सकते हैं। बट मेजरली ये दिखता है दोस्तों कंपनी के जो नंबर्स है वो नंबर्स ठीक ठाक आ रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि देखिए बहुत ज़्यादा उत्साहित करने वाले नंबर्स हैं जो लगे कि हाँ कंपनी ने इस प्रकार के नंबर्स पेश किए तो अब शेयर में बहुत बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी, उस तरीके के नंबर्स हम कह सकते हैं अभी मिसिंग है, राइट। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो यहाँ पर नज़र आती है।
अब देखिए, अब समझते हैं कि कंपनी के मैनेजमेंट ने क्या कहा है और क्यों इस प्रकार के नंबर्स हमको आते हुए नजर आए और आगे कंपनी ने फ्यूचर गाइडेंस क्या दिया है। तो देखिए, उन्होंने साफ साफ कहा, margins have remained resilient during the quarter, reflecting our strong operating discipline. We are committed to strategically, uh, strategically investing in key growth areas while optimizing cost and improving efficiency across the organization. यानी बेसिकली कंपनी ने बताया कि रेवेन्यू पर असर आया, रेवेन्यू पर आप कह सकते हैं ऐसा बहुत बड़ा असर तो नहीं आया, बट हाँ ठीक है, कंपनी के रेवेन्यू में उतना बड़ा आपको इंक्रीज देखने को नहीं मिला। जो कंपनी की विनफास्ट की डील थी वो डेफिनेटली कैंसिल हुई, उसके कारण भी अगर आप देखेंगे तो असर आना चाहिए था, बट कंपनी ने कहा कि असर नहीं आया। ये दिखाता है कि हमारी ऑपरेटिंग डिसिप्लिन काफ़ी ज़्यादा है, ये कंपनी ने साफ साफ कहा। और कंपनी ने ये भी कहा कि हम वहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं जहाँ पर ग्रोथ एरियाज है, जहाँ पर हम कॉस्ट को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं और एफिशिएंसी और बढ़ा सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, इसके ऊपर कंपनी ने ज़्यादा तवज्जो दी। कंपनी के जो दोस्तों ग्रॉस मार्जिन है वो ऑलमोस्ट 28.2% पर आते हैं, जो पहले 28.3% पे थे। वही जो सर्विसेज का बिजनेस है वो दोस्तों, अ, मार्जिन में अगर आप देखेंगे तो 31.1% पर आ चुके हैं, जो पहले 31.4% थे, तो यहाँ पर भी कमी देखने को मिली है। जो कंपनी का कोर सर्विसेज बिजनेस है ना, वो सीक्वेंशियली रेवेन्यू उसका उधर भी ड्रॉप हुआ है अराउंड 1% के आसपास, 985 करोड़। और मैनेजमेंट ने साफ साफ कहा है कि जो विनफास्ट का ट्रांजिशन है वो लार्जली अब बिहाइंड है, यानी अब कंपनी मान के चल रही है कि जो वो विनफास्ट का असर था वो पीछे छूट चुका, अब उसका ज़्यादा असर पड़ता हुआ नज़र नहीं आएगा। और कंपनी ने कहा कि हम सीक्वेंशियली ग्रोथ की तरफ बढ़ेंगे सर्विसेज बिजनेस में आने वाले क्वार्टर में, ये कंपनी ने बेसिकली बताया। अब विनफास्ट की डील को थोड़ा सा और हम आगे लेकर जाते हैं, समझते हैं कि हुआ क्या था। सो दोस्तों, एक, अ, विनफास्ट एक वियतनाम की कंपनी थी और एक ईवी कंपनी थी जिसपे कंपनी का बहुत फोकस था, मतलब कंपनी का अच्छा खासा पैसा आता था वहाँ से। लेकिन वो जैसे ही वो डील थोड़ी सी हटी, उससे देखिए हुआ क्या, कंपनी के रेवेन्यूज़ पे कट आया, ब्रोकरेजेस ने अपना यहाँ पर कह सकते हैं बहुत ज़्यादा, अ, कट दे दिया स्टॉक के ऊपर, जिससे कह सकते हैं कि जो फोकास्ट थे उन सब पर असर पड़ता हुआ नजर आया। बट अब कंपनी कह रही है कि हमने कुछ मेजर डील विंस करी है इस क्वार्टर के अंदर, जिसका नो डाउट देखिए यहाँ पर जो पूरा असर है वो कंपनी पर पड़ता हुआ नजर आएगा। उन्होंने कहा कि Tata Tech has said it has been selected by a global EV battery manufacturer for battery design by a leading commercial vehicle OEM, by another North American commercial vehicle manufacturer and also signed a multi-year engagement with a European Tier 1 aerospace company. तो कंपनी ने बताया कि नो डाउट जो डील्स है वो कंपनी को और मिलती हुई नजर आ रही है और जो असर उसका पड़ने वाला था वो असर कंपनी ने थोड़ा सा न्यूट्रलाइज कर लिया है। जो Q4 है वहाँ से अगर हम इस बार नंबर्स देखेंगे तो नो डाउट दोस्तों कंपनी के नंबर्स में आपको कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन सेगमेंट है वहाँ पर असर पड़ता हुआ देखने को मिला है, राइट। जहाँ से one third of the revenue आता है वहाँ पर असर पड़ा है, राइट। जो कंपनी का सर्विसेज सेगमेंट है उधर भी असर पड़ता हुआ नजर आया है। सो यहाँ हर चीज़ में अगर आप देखेंगे तो कंपनी ने थोड़ा सा इस बार ख़राब प्रदर्शन किया है, ये दोस्तों मैं साफ कह सकता हूँ। अब रिजल्ट ज़रूर देखिए अनाउंस हुए आफ्टर द मार्केट, तो ये ज़रूर है कि कल किस तरीके से शेयर करेगा ये देखने वाली बात होगी। बट नो डाउट दोस्तों कंपनी के नंबर्स हम कह सकते हैं कि उतने ज़्यादा बेहतर आते हुए नज़र नहीं आए जिस तरह की एक्सपेक्टेशंस हम कह सकते हैं थी कि बढ़िया करेगा टाटा टेक। ऑब्वियसली बात है, जब लिस्ट हुआ था तो जिस तरीके से रिस्पॉन्स मिला था उसके पीछे का रीज़न यही था।
बट कंपनी बढ़िया क्यों नहीं कर पा रही? रीज़न सिंपल है दोस्तों, जो कंपनी के थोड़े बहुत यहाँ पर जो बड़े क्लाइंट्स थे वो जो छिटकते हुए नजर आए, उसका असर जो है वो नो डाउट पड़ता हुआ नज़र आ रहा है, ये बात साफ दिखती है। बाकी अगर मैं बात करता हूँ सर्विसेज बिजनेस की ओवरऑल, तो 78% का कंट्रीब्यूशन जो है वो देता ही है और ओवरऑल टॉप लाइन जो है वो इस प्रकार की रहती हुई नजर आई है। कंपनी ने बताया कि ऑलमोस्ट पाँच स्ट्रैटेजिक डील्स कंपनी ने जीती across the automotive and aerospace verticals during the April to June quarter. और कंपनी को एक कॉन्फिडेंस है कि वो फुल ईयर प्रॉस्पेक्ट जो है by order book continue positive करेगा within our anchor accounts and tailwinds that we expect to continue intersect with automotive, aerospace and industrial heavy machines machinery, right. So अब सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या है कि दोस्तों कल क्या करेगा ये शेयर, राइट? कल कितना हमको यहाँ पर फॉल देखने को मिलेगा या फिर तेज़ी देखने को मिलेगी? तेज़ी के एक्सपेक्टेशंस बहुत कम है, नंबर्स में के अंदर कोई भी ऐसे तेज़ी की बात नहीं है। ये कह सकते हैं कि देखिए मैनेजमेंट पॉजिटिव है, मैनेजमेंट कोई बात नेगेटिव नहीं दिख रही है, बिकॉज ये बात ध्यान रखिएगा टाटा ग्रुप का मैनेजमेंट बता देता है कि अगर कोई प्रॉब्लम्स हो तो वो पहले बता देते हैं कि हाँ अभी कुछ प्रॉब्लम्स है। बट आई थिंक अगर मैनेजमेंट कह रहा है कि आने वाले क्वार्टर से हम और बेहतर होते हुए नजर आएंगे तो मार्केट्स उसको भी ज़रूर दोस्तों समझेगा, उसको भी देखेगा, उस पर भी थोड़ा बहुत रिएक्शन देगा। बट नो डाउट दोस्तों कल रिएक्शन जो है वो ज़्यादातर आपको नंबर्स का आता हुआ नजर आएगा, जो स्क्रीन पे नंबर्स है उस पर ज़्यादा रिएक्शन देगा और रिएक्शन थोड़ा सा नेगेटिव आ सकता है, क्योंकि देखिए शेयर ऑलरेडी अगर आप देखेंगे तो वीक ही चल रहा है। नाइन हंड्रेड एटी टू रुपीज़ का याद रखिएगा इसका बावन हफ्तों का लो है, जो अपने आप में हम कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर कल इसके नीचे फिसला तो फिर ये हम कह सकते हैं कि साढ़े नौ सौ रुपये तक के लेवल्स हमको स्क्रीन पर दिख जाएंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सिंपल सी बात है। देखना यही होगा दोस्तों कि कितना दोस्तों शेयर में कल हमको शुरुआत में ओपनिंग देखने को मिलती है, राइट। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है तो क्या वो बाद में बाइंग में तब्दील होगी या फिर और सेलिंग प्रेशर आता हुआ नजर आएगा। ये सारी चीज़ कल बहुत ज़्यादा दिलचस्प होगी देखना, बिकॉज उस पर देखिए बाजार डिपेंड करता है कि कल किस तरीके से शेयर मूव करेगा। जैसे मैंने कहा नंबर्स क्योंकि वीक है तो नो डाउट गिरावट बनती हुई नजर आएगी। और आप लगातार देख रहे हैं जो स्टॉक का हाल है वो थोड़ा सा बियरिश ही है, बल्कि अगर आप लगातार देखेंगे थोड़ी बहुत तेज़ी में स्टॉक में फिर गिरावट आती है, फिर तेज़ी होती है तो फिर गिरावट आती है, फिर तेज़ी होती है, फिर बड़ी गिरावट, राइट। लगातार इसी तरीके का पैटर्न है। तो आई थिंक कल खुलेगा ये नीचे, बट ये देखना कि कितना नीचे खुलता है। नाइन एटी टू रुपीज़ का लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो बावन हफ्तों का लो है, तो वो एक अपने आप में इंपॉर्टेंट लेवल है जिसको शेयर रिस्पेक्ट करता है नहीं करता है, ये देखने वाली बात होगी। मुझे लगता है कि कल ये चार पाँच परसेंट नीचे जाने का कंटेंडर पूरा पूरा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। बाकी आप लोग बताइए आपको क्या लगता है कल TATA Technologies में कितनी गिरावट आ सकती है। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.